आखिर क्यूं मनाया जाता है गंगा दशेरा इसकी तारीक और महत्व आपको बताते हैं बहुत स्वागत है आपका आपके अपने मोक्ष चैनल पर चैनल बनाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी जरूर दबा दें सनातंधर में गंगा नदी को बेहत पवित और मुख्षताई नी माना गया है हर साल जेश्ट महा के शुक्लपक्ष की दश्मी तिती को गंगा रधशेरा मनाया जाता है रिसाल गंगा दशेरा 16 जून 2024 को है और इस दिन गंगास्नान के लिए ब्रह्म महुरत सबसे जादा अच्छा होता है इसके लावा इस दिन सुबा 7 बचकर 8 मिनिट से सुबा 10 बचकर 37 मिनिट तक शुब महुरत है गंगा दशेरा को गंगा वत्रण के नाम से भी जाना जाता है गंगा जी राजा भागी रत के पूर्वजों की शापित आत्मा को शुद्ध करने के लिए शिफ की जटाओं से होते हुए प्रत्वी पर अप्तरित हुई थी गंगा दशेरा पर जल सनंक्षण स्नान जल का दान का विशेश महत्व है इससे व्यक्ति के दस तरह के पाप नश्ट हो जाते है गंगा दश्मी पर गंगा स्नान करते समय आपको एक मंत्र का जाब भी करना चीए गंगा आमवारी मनोहारी मुरारिच चर्ण चत्रुन त्रिपुरा रिशीर श्वाचिरी पाप हारी पुनातु मा इस मंत्र का जाब जरूर करें वहीं गंगा दशेरा पर गंगा स्नान से इंदस पापों का हरण होता है परस्त्री कमन, बिना दी हुई वस्तु को ले लेना, कठोर वानी, जोट बोलना, निशिश्द हिंसा, चुगली करना, दूसरों की अहीती के लिए बोलना, दूसरों के धन को लेने का विचार करना, मन से दूसरों का बुरा सोचना, व्यर्थ की बातों में दुरा ग्रें खबर गेंथ में हम आपको ही कहना चाहेंगे कि जानकारी हमने सर्फ आपको मानने ताओ धार्मिक गरंथो और विवन माध्यमा पर आधारेत ओनलाइन मौजूद वेबसाइट से दी है इसकी जानकारी की स्पष्टरताक्वा मोख्ष चैनल कोई भी दावा नहीं करता है ऐसे का मैं अध्यूद जानकारियों के लिए मोख्ष चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि आपसे कोई भी वीडियो ना छूट पाए और हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे